हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड टॉप फाइव थ्योरीज की। तो यहाँ से टॉप फाइव क्वेश्चंस आपके हर साल NET JRF के एग्जाम में बनते हैं Political Science से। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम यहाँ पर आपका Political Science पूरा कवर करने वाले हैं। Political Science में आपकी दस यूनिट है और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आपकी नौवीं यूनिट से रिलेटेड है। तो चलिए देखते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले जो आपकी थ्योरी है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में scientific management theory. Scientific management theory किसने दिया है? ये आपका एफ डब्ल्यू टेलर ने दिया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरी थ्योरी है आपकी human relation theory. Human relation theory आपकी एल्टन मायो ने दिया था, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरी है आपकी decision making theory. Decision making theory आपकी हर्बर्ट साइमन ने दिया है। तो यहाँ से हर साल आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही हैं, ठीक है। फिर चौथा है आपका इकोलॉजिकल अप्रोच। इकोलॉजिकल अप्रोच किसने दिया है? ये फ्रेडरिक्स ने दिया है। तो फ्रेंड्स, मैं एक चीज़ बता दूं कि इन थ्योरी से आपके डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं। आपसे सिर्फ इतना पूछा जाएगा कि इकोलॉजिकल अप्रोच किसने दिया था, ठीक है, किससे जुड़ा हुआ है, तो ये फ्रेडरिक्स से ने दिया था, ठीक है। पांचवा है आपका मोटिवेशन थ्योरी। मोटिवेशन थ्योरी आपका किसने दिया है? तो मोटिवेशन थ्योरी आपका अब्राहम मास्लो ने दिया था। तो ये थी आज की आपकी टॉप फाइव थ्योरी, जहां से हर साल आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you so much friends.